औरंगाबाद में लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। यहां पहले फेज में यानी 19 अप्रैल को मतदान होने वाला है। सभी दलों के रणबांकुरे चुनावी मैदान में कूद चुके हैं। हर प्रत्याशी अपनी अपनी जीत के दावे कर रहा है, लेकिन लोगों की निगाहें टिकी हैं कि कौन मारेगा बाजी, कौन पहनेगा औरंगाबाद का ताज। तो आइए शुरू करते हैं अपना खास कार्यक्रम कौन मारेगा बाजी। देश की राजनीति में औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र का खास महत्व है। मिनी चित्तौड़गढ़ के नाम से चर्चित औरंगाबाद लोकसभा सीट हमेशा से राजनीति के दो घरानों के इर्द गिर्द घूमते रहा है। उन्नीस सौ नवासी से पहले इस सीट पर बिहार विभूति, बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री अनुग्रह नारायण सिंह के बेटे छोटे साहब के नाम से प्रसिद्ध बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिन्हा का कब्जा था। लेकिन उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में उन्हीं के सिपहसालार रहे राम नरेश सिंह उर्फ लूटन सिंह ने जनता दल के उम्मीदवार के रूप में ताल ठोकी और छोटे साहब की पुत्रवधू श्यामा सिंह को शिकस्त दे दी। वैसे तो औरंगाबाद एक जमाने में कांग्रेस का गढ़ कहा जाता था। सत्येंद्र नारायण सिन्हा सबसे ज्यादा यानी सात बार यहां से सांसद रहे, लेकिन कांग्रेस के गढ़ पर आजकल भाजपा का कब्जा है और लूटन सिंह के पुत्र सुशील सिंह मौजूदा सांसद हैं। औरंगाबाद भी बिहार के अन्य जिलों की तरह विकास की बाट जोह रहा है। अधूरी उत्तर कोयल नहर परियोजना और नक्सल समस्या यहाँ की बड़ी समस्या है। नवी नगर प्रखंड को अनुमंडल बनाने और सूखे की समस्या से भी यहाँ के लोग जूझ रहे हैं। लेकिन जनता के सवालों और मुद्दों पर चुनाव कहाँ होते हैं? हर बार जातीय समीकरण के बल पर चुनाव लड़े और जीते जाते हैं। औरंगाबाद लोकसभा सीट पर जातीय समीकरण की बात करें तो यह क्षेत्र राजपूत जाति के वोटरों के दबदबे वाला क्षेत्र माना जाता है। औरंगाबाद लोकसभा क्षेत्र में राजपूत वोटरों की संख्या लगभग ढाई लाख के करीब है, तो यादवों की संख्या डेढ़ से दो लाख मानी जाती है। मुस्लिम वोटर एक लाख पच्चीस हजार तो कुशवाहा जाति के वोटरों की संख्या भी एक लाख पच्चीस हजार के आसपास है। भूमिहार लगभग एक लाख हैं, तो अति पिछड़ी जातियों के वोटरों की संख्या लगभग साढ़े तीन से चार लाख बताई जाती है। औरंगाबाद में जातिगत समीकरण चाहे जो भी हो, इस सीट के साथ यह रिकॉर्ड उन्नीस सौ बावन के बाद से बरकरार है कि इस सीट से हमेशा कोई राजपूत प्रत्याशी ही जीतता रहा है। इसीलिए इस सीट को मिनी चित्तौड़गढ़ कहा जाता है। इस लोकसभा सीट के अंतर्गत छह विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिनमें कुटुंबा, औरंगाबाद, रफीगंज, गुरुआ, इमामगंज और टिकारी शामिल हैं। इनमें से चार पर महागठबंधन और दो पर एनडीए का कब्जा है। वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव को देखें तो पिछली बार तीन निर्दलीय समेत कुल नौ उम्मीदवार मैदान में थे। मुख्य मुकाबला भाजपा के सुशील सिंह और महागठबंधन के प्रत्याशी हम पार्टी के नेता उपेंद्र प्रसाद के बीच था। कांग्रेस के कद्दावर नेता छोटे साहब के बेटे निखिल कुमार सिन्हा को कांग्रेस ने टिकट नहीं दिया था, जिससे निखिल बाबू नाराज हो गए और कांग्रेस वोटरों में बिखराव हो गया। भाजपा नेता सुशील सिंह ने सत्तर हजार पाँच सौ बावन वोटों से जीत हासिल कर ली। उन्हें चार लाख सत्ताईस हजार सात सौ इक्कीस वोट हासिल हुए थे, जबकि दूसरे नंबर पर रहे उपेंद्र प्रसाद को तीन लाख संतावन हजार एक सौ उनहत्तर वोट मिले थे। तीसरे नंबर पर रहने वाले बसपा उम्मीदवार नरेश यादव को तैंतीस हजार से अधिक मत प्राप्त हुए थे। इस बार भी औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र से नौ उम्मीदवारों ने पर्चा भरा है, जिसमें सुशील कुमार सिंह एक बार फिर भाजपा के प्रत्याशी हैं। पिछले तीन चुनावों में से वो यहां लगातार जीत रहे हैं और इस बार चौथी जीत के लिए मैदान में ताल ठोक रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ सुशील सिंह के मुकाबले में इंडी गठबंधन की ओर से बार-बार प्रत्याशी बदले जाने से क्षेत्र की जनता असमंजस में है। इस बार भी जदयू छोड़कर आए अभय कुशवाहा को राजद ने एक तरफा फैसला लेकर अपना कैंडिडेट घोषित कर दिया है। इसके पहले वर्ष 2019 में हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा से उपेंद्र प्रसाद आखिरी क्षण में प्रत्याशी घोषित हुए थे, तो 2014 में कांग्रेस से निखिल कुमार यहां से प्रत्याशी थे। कभी कांग्रेस का गढ़ रहे औरंगाबाद सीट पर निखिल कुमार इस बार आस लगाए बैठे रह गए, तैयारी भी खूब की। वहीं 2019 में महागठबंधन के उम्मीदवार रहे उपेंद्र प्रसाद भी राजद से सबसे बड़े दावेदार थे, लेकिन ऐन वक्त पर जदयू के अभय कुशवाहा को पार्टी में शामिल कराकर लालू यादव ने यहां नया इतिहास लिखने के लिए एक बड़ा गेम खेल दिया। कांग्रेस के निखिल सिंह तो राजद के इस एकतरफा फैसले पर फिलहाल चुप हैं, लेकिन उपेंद्र प्रसाद जो पिछली बार सुशील सिंह के खिलाफ चुनाव मैदान में थे, वो अभय कुशवाहा को टिकट दिए जाने का विरोध कर भाजपा में शामिल हो गए हैं और जाहिर है सुशील सिंह के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। उपेंद्र प्रसाद ने पिछले चुनाव में अपनी ताकत दिखाई थी, इस बार उनका जो जनाधार है वह भाजपा के पक्ष में खड़ा रहेगा। इधर राजद के जो प्रत्याशी हैं वे जदयू छोड़कर गए हैं, तो जदयू इस बार उनके खिलाफ बड़ी गोलबंदी करेगा। हालांकि राजद के लिए अच्छी बात यह है कि मुकेश सहनी की वीआईपी अब महागठबंधन में शामिल हो चुकी है। ऐसे में सहनी जो 9% अति पिछड़ा वोट अपने पास होने का दावा करते हैं, देखना होगा कि वो राजद उम्मीदवार के पक्ष में उसे कितना गोलबंद करा पाते हैं। एक और बात, नक्सल प्रभावित इस इलाके में भाकपा माले का भी जनाधार है। ऐसे में कहना नहीं होगा कि इस क्षेत्र में राजद के कार्यकर्ता एकजुट रहे और अभय कुशवाहा कोयरी वोट में सेंधमारी करने में कामयाब रहे।
फिर मामला कांटे का बन सकता है। वहीं औरंगाबाद में राजद को राजपूत वोट कितना मिल पाएगा, इसके लिए कांग्रेस के दिग्गज नेता और सीट नहीं मिलने से नाराज निखिल सिंह का रुख क्या होगा, इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। तो बड़े दिलचस्प मोड़ पर है औरंगाबाद सीट का सियासी समीकरण। जुड़े रहिए Live Bihar के साथ, देखते रहिए Live Bihar.
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।